प्रिभाईयों और बहनों नमस्कार आज से ठीक एक माँ पहले मैंने कोरोना वाइरस संकट से निपटने के लिए इसी तरह आपको संबोधित करते हुए आप सब का सहयोग मांगा था आपको सच कहूंगा जब पहले बार कोरोना वाइरस से बचाओ के बारे में आप से सहयोग के अपील कर रहा था तो मेरे मन में कई आशंकाएं थी इतने बड़े प्रदेश के करोडों लोगों से अपना ब्योसाय, जिवन पद्यती, आचरन आधी बदलने को कहना और उसका पालन कराना कोई आसान काम नहीं था लेकिन आप सबने जो अनुशासन, संबल और संकर से निपटने की जीजी विशा दिखाई है, वो विलक्षण है आज 36 गड़ कोरोना वाइरस महमारी की नियंतरण में पूरे देश के समक्ष उधारन बना है तो इसके मूल में आप लोगों का अपने परवार, अपने राजे के लोगों के प्रती, त्याग और समर्पन का भाव है मैं इस सब के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ मैं हमेशा इस सहीयोग के लिए आपका रिणी रहूँगा मैं धन्यवाद करना चाहूंगा सभी चीकिसकों, स्वास कारकरताओं, जिला और पुलिस प्रसासन, खाद्य महिला बालविकास, नगर निगमों, नगर पालकाओं, जन संपर्गे भाग के समस्त करमचारियों का, जिन्होंने 24 घंटे इस संकर से निपटने के लिए कारे किया हमारे राज में अगर हम कोरोना संक्रमन को नियंतरण में रख पाए हैं, तो उसमें सबसे बड़ी भूंका हमारे गाओं की रही है, चतिजगर गाओं का प्रदेश है, और हमारे ग्रामिनों ने स्वेक्षा से अपने गाओं में जिस तरह फीजिकल डिस्टेंसिंग और साफ सफाई का पालन किया है, वो अद्भुत था, मैं हाद जोड़कर आभार ब्यक्त करता हूँ, आपको यह जानकर प्रसंता होगी कि आज चतिजगर की प्रसंसा पूरे देश में हो रही है, रिजवरो बैंक ने हमारी तारीव की है, कोरोना वाइरस नियंतरन में हम सभी राज्यों में सबसे आगे हैं, यह सब आपके कारण ही है, 20 अप्रेल से राज्य में बहुत सारी आर्थिक गत्विधियां प्रारंब करने पर हम विचार कर रहे हैं, गाउं में मर्रेगा के काम सुरू हो गये हैं, आप अपने जिले में क्या क्या कर सकते हैं, इसकी पूरी जानकारी और दिशा निर्देश आपको बताया जा रहे हैं इन दिशा निर्देशों का पालन करना सब के लिए जरूरी है, मेरा आप से विनमर आग्रा है कि आप प्रोजमर्रा के कामों में पूरी साधानी बरते हैं, अफ़ाहों से साधान रहें, कोरोना को हमने अपने प्रदेश में नियंतरित जरूर कर लिया है, लेकिन खत्रा ही है, हमें उसे अपने राज में फैलने का दूसरा आउसर नहीं देना है, अगर आपने फिस्कल डिस्टेंसिंग का पालन किया, लगातार हाँ धोते रहें और भीड़भार से बचें, तो कोरोना को राज में फिर से फैलने का मौका नहीं मिलेगा, एक बार फिर मैं आपको सहीयोग के लिए आपका आभार विक्त करता हूँ, हमारी एक जूरता ही हमारे प्रयासों में पूर्ण रूप से सफल करेगी, धन्यवाद